नमस्कार किसान साथियों, मैं Shekhar Gupta आपके अपने चैनल krishi jagran में आप सभी किसानों का हार्दिक स्वागत करता हूं। जैसा कि आज हम बताएंगे आपको मटर की खेती के बारे में कि मटर की खेती कैसे करें तो इससे आपको अच्छा प्रॉफिट हो सके। आइए ले चलते हैं आपको बंधोइन में, जहां मटर की खेती कैसे की जाती है आपको बताते हैं। देखिए किसान साथियों, जैसा कि हम आपको बता दें कि मटर की खेती का जो सही समय होता है वो होता है सितंबर से अक्टूबर के बीच का। इस समय में अगर आप मटर की खेती करते हैं तो इससे आप काफ़ी अधिक मात्रा में मुनाफा ले सकते हैं और अच्छी पैदावार भी कर सकते हैं। और किसान साथियों, हम आपको बता दें कि अगर आप मटर की फसल में ज़्यादा जल्दबाजी कर जाते हैं बुआई में, तो इसके कारण आपका पौधा पीला पड़ जाता है और ज़्यादा ग्रोथ नहीं कर पाता है गर्मी के टेम्परेचर की वजह से। और यह बता दें आपको कि मटर की खेती के लिए हमें जो मिट्टी की आवश्यकता होती है वो मिट्टी होनी चाहिए दोमट मिट्टी। देखिए, इस मिट्टी में आपकी मटर की खेती में आप अधिक मात्रा में पैदावार कर सकते हैं। और बता दें कि इस मिट्टी का जो पीएच मान होना चाहिए वो होना चाहिए 6.5 से 7.5 के आसपास। और आपको यह बता दें कि यहाँ के किसानों को नदी बगल में होने के कारण यहाँ के किसान यहीं पंप सेट लगा के अपने खेतों की सिंचाई अच्छे से कर लेते हैं। और आपको ये बता दें कि मटर की खेती के लिए सबसे पहले अब आप अपने खेत में खाद डलवाइए। आपके पास देसी खाद हो या रासायनिक खाद। फिर उसके बाद अच्छी तरीके से अपने खेत की जुताई करवा लें। और रासायनिक खाद में जैसे कि DAP, potash, zinc, sulphur इत्यादि। और उसके बाद आपको यह बता दें कि इसमें यूरिया की आवश्यकता कम पड़ती है क्योंकि इनके जड़ों में राइजोबियम गांठें पाई जाती हैं। मटर की बुआई की बात करें तो जिस समय आपकी खेत की मिट्टी भुरभुरी टाइप की हो गई हो तो उस टाइम में आप मटर की बुआई कर सकते हैं। और जैसा कि मटर के बीज के बारे में बताएं तो मटर की बीज आप अपने यहाँ के कृषि विभाग के अधिकारियों, FPO या किसी अन्य अधिकारियों के यहाँ जाके उनसे पूछ सकते हैं कि सर हम किस तरह के बीज लें जिससे कि हम अपने खेत में अच्छी पैदावार कर सकें।